चीटी और कबूतर की कहानी एक नदी के किनारे एक पेड था उस पेड के जड़ों के नीचे एक चीटी रहा करती थी उस पेड के उपर ही एक घोसला बना कर एक कबूतर भी रहा करती थी एक दिन की बात है चीटी पानी पीने के लिए नदी की ओर गई नदी में एका एक बहाव उठा और चीटी पानी में दूबने लगी चीटी अब दूब कर मरने वाली ही थी तभी कभूतर की नजर उस चीटी पर गई कभूतर ने पेर से एक पत्ते को तोड़ कर नदी में उस थान पर गेराया जहां चीटी दूब रही थी चीटी पत्ते पर चड़ कर अपनी जान बचा ली नदी के बाहर आने के बाद चीटी कबूतर को धन्यवाद कहना चाहती थी लेकिन उसे कबूतर मिलती ही नहीं थी कुछ, समय बीता, एक दिन एक शिकारी उस पेड़ के पासा खड़ा हुआ पेड़ की डाल पर कबूतर बैटी थी शिकारी ने अपने बंदूक से कबूतर पर निशाना लगाने वाला ही था कि शिकारी को चीटी ने देख लिया चीटी के लिए यह ऐसा समय था जब अपने जान पर खेल कर कबूतर की मदद किया जाए चीटी जल्दी से शिकारी के पास जाकर शिकारी के पैर में काट लिया चीटी के काटने से शिकारी का निशाना चूक गया गोली कबूतर को न लग कर पेड़ के एक डाली को जा लगा कबूतर जल्दी से वहां से उर गई इधर शिकारी के पैर में काटने के बाद चीटी अपने बिल में गुज गई चीटी और कभूतर की कहानी से हमें सीख मिलता है कि हमें किसी की भी मदद कर देना चाहिए हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि हमें मदद के बदले क्या मिलेगा